नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल दा मेडिसिन एक्सपर्ट में तो दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन बताएंगे अगर आपको गुर्दे की पत्री गुर्दे में पत्री हो गई है और वो काफी दिनों से सही नहीं हो रही है तो इस होमियोपैथिक दवा जो आपके LCD स्क्रीन पर दिकरा होगा मुबाइल स्क्रीन पर दिकरा होगा इस दवा के माध्यम से आप पर्मामेंटली आप अपने को गला कर पेसाब के रास्ते से निकाल सकते हैं कोई साइड इफेक्ट नहीं है अगर आप कोई यह और दवा ले रहे हैं तो उसके साथ साथ यह भी ले सकते हैं लेकिन बस दवा में अंतर एक घंटे का होना चाहिए दोस्तों यहां पे आप देख पा रहे हो गुर्दे की पत माणते हैं पहली दवा जो दवा है वो है दोस्तों यहां पे बैर्बरीक्स बैर्बरीस बलगीर्स ठीक है यह दवा जो आप देख रहे हैं इसको आप पदर टिंचर फॉर्म में लेंगे और दिन में तीन बात ददस बुंद करके आप अपने टंक्स पर लेना है जीव पर दूसरी दवा परेरा ब्रा ब्रावा ठीक है परेरा ब्रावा जो मेडिसिन है इसे आप थाटी पॉटेंसी में लेजिए और इसे भी दिन में तीन बार यूज करिए ओके हर दवा लेने के लिए 10 मेट का अंतर होना चाहिए अगली दवा है दोस्तों कैंथारिस कैंथारिस 30 potency में यूज़ करना है ठीक है अगर आपको गुर्दे की पत्री के कारण पर साब करते समय जलन हो रही है तो इसका अंथार इस 30 का आप दिन में तीन बार यह निस सभी दवाओं को तीन बार यूज़ करना है तो तीन दवाओं आपके पास है तीनों दवाओं का यूज़ द आप अपने प्राबलम को हमारी कमेंट बाक्स में जरूर सेयर करें ओके तब तक के लिए नवासकार आप